Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। आज हम लोग Test-46 के अंतर्गत UPSC Prelims से संबंधित प्राचीन और मध्यकालीन इतिहास के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक कालीन शैल चित्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। भारत में पाए गए प्राचीनतम चित्र निम्न पुरापाषाण काल के हैं। उत्तर पुरापाषाण काल के दौरान चित्रकला के अनेक विषय थे, लेकिन चित्रों का आकार अपेक्षाकृत छोटा होता था, जिनमें शिकार के दृश्यों की प्रधानता थी। मध्य पाषाण काल के चित्र विशाल जानवरों और छड़ी सदृश पतली मानव आकृतियों के रैखिक निरूपण थे। आपका पहला वाला कथन सही नहीं है। भारत में जितने भी प्राचीनतम चित्र पाए गए हैं वो सब उत्तर पुरापाषाण काल के हैं, न कि निम्न पुरापाषाण काल के। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। उत्तर पुरापाषाण युग के जो चित्र हैं वो हरी और गहरी लाल रेखाओं से बनाए गए हैं। इनमें से कुछ छड़ी जैसी पतली मानव आकृतियां हैं, लेकिन अधिकांश चित्र बड़े-बड़े जानवरों जैसे भैंसों, हाथियों, बाघों, गेंडों और सूअरों के हैं। कुछ चित्र इसमें धवन चित्र हैं, लेकिन अधिकांश चित्र जो हैं वो ज्यामितीय आकृतियों से भरे गए हैं और ऐसे चित्रों का शिकारियों से कोई संबंध यहाँ पर नहीं दिखाया गया है। यानी जो उत्तर पुरापाषाण काल के जो चित्र हैं इनमें शिकार के दृश्यों की प्रधानता देखने को नहीं मिलती है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। आपका तीसरा वाला कथन भी सही नहीं है। मध्य पाषाण काल के दौरान विषयों की संख्या कई गुना बढ़ गई है और चित्रों का आकार छोटा हो गया है और इसमें शिकार के दृश्यों को प्रमुखता मिल गई है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आप समझ सकते हैं, यहाँ पर जो सेकंड वाला जो आपका ऑप्शन है, सेकंड वाला जो कथन है, इसमें आपके मध्य पाषाण काल की विशेषताएं लिख दी गई हैं और मध्य पाषाण काल में उत्तर पुरापाषाण काल की विशेषताएं लिख दी गई हैं। तो यहाँ पर आपके सभी कथन गलत हैं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा पहले का डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। दूसरा प्रश्न है आपका, गुप्त काल के दौरान व्यापार और अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। प्राचीन भारत में गुप्तों ने सर्वाधिक संख्या में स्वर्ण सिक्के जारी किए। गुप्त काल में लंबी दूरी के व्यापार में वृद्धि हुई। इस काल में एक पुरोहित जमींदार वर्ग का उदय हुआ। आपका पहला वाला कथन सही है। प्राचीन काल में यानी प्राचीन भारत में गुप्तों ने सर्वाधिक संख्या में स्वर्ण सिक्के जारी किए और जिन्हें उनके शिलालेखों में दीनार कहा गया है। इन सिक्कों को उनके जो शिलालेख लिखे गए हैं उसमें दीनार कहा गया है। सेकंड वाला कथन आपका गलत है। आरंभिक काल की तुलना में गुप्त काल में लंबी दूरी के व्यापार में गिरावट हुई है। 550 ईस्वी तक भारत का पूर्वी रोमन साम्राज्य के साथ कुछ व्यापार होता था, जिसमें भारत रोमन साम्राज्य के लिए रेशम का निर्यात करता था। तो 550 ईस्वी के आसपास जो पूर्वी रोमन साम्राज्य है, यहाँ के लोगों ने चीन के लोगों से रेशम उत्पादन की कला सीख ली है और इसका वजह से भारत पर इसका जो है प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि गुप्त काल में जो व्यापार है वो कहीं ना कहीं उसमें गिरावट आई है। तीसरा वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। गुप्त काल की एक महत्वपूर्ण घटना स्थानीय किसानों की कीमत पर पुरोहित जमींदारों के वर्ग का उदय था। तो यहाँ पर आपका केवल एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है सेकंड का सी, केवल एक और तीन। तीसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। पूछा गया है यहाँ पर कौन सा सही सुमेलित है। एक तरफ शासक वर्ग है, दूसरी तरफ उनकी उत्पत्ति है। चेर, तमिलकम, शक, मध्य एशिया, कुषाण, पश्चिम भारत। देखिए उपमहाद्वीप के दक्कन और उससे दक्षिण के क्षेत्र में स्थित तमिलकम यानी प्राचीन तमिल देश का नाम है, जिसमें वर्तमान तमिलनाडु के अतिरिक्त आंध्र प्रदेश और केरल के कुछ हिस्से शामिल थे। तो इसमें चोल, चेर और पांड्य जैसी सरदारियों का यहाँ पे उदय हुआ और ये राज्य बहुत ही स्थायी और समृद्ध सिद्ध हुए। तो यहाँ पर आपका पहला वाला सही है, यानी ये तमिलकम यानी जो आप प्राचीन तमिल देश का नाम है ये उसी से संबंधित है। शक की बात करें, शक जो है वो मध्य एशियाई मूल के लोग थे, जिन्होंने उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी और पश्चिमी भागों में राज्य स्थापित किया और लंबी दूरी के व्यापार पर राजस्व स्थापित राजस्व जो है वो प्राप्त किया है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला सही है, यानी ये मध्य एशिया से आए थे। कुषाणों की बात करें तो देखिए तीसरा वाला कथन गलत है, यहाँ पे लिखा हुआ पश्चिम भारत। कुषाणों ने एक विशाल साम्राज्य पर शासन किया जो मध्य एशिया से लेकर उत्तर पश्चिम भारत तक फैला हुआ था और उन्हें यूची जनजाति की पांच शाखाओं में से एक माना जाता है जो चीनी सीमा या मध्य एशिया में रहते थे। और कनिष्क को सबसे महान कुषाण शासक और प्राचीन भारत का भी एक महान शासक माना जाता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला गलत है, यानी इनका उदय पश्चिम भारत में नहीं हुआ था बल्कि मध्य एशिया में हुआ था। तो यहाँ पर आपका एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है तीसरे का सी, केवल एक और दो। चौथा प्रश्न है आपका, नागर शैली के मंदिर में प्रवेश के समय दृश्य मंदिर स्थापत्य कला के निम्नलिखित घटकों को सही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। गर्भगृह, मंडप, अंतराल, नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके आपको सही उत्तर का चयन करना है। देखिए नागर मंदिर की बात कर लें तो नागर मंदिर में जब आप सबसे पहले एंटर करते हैं मंदिर के अंदर, नागर शैली के मंदिर के अंदर एंटर करते हैं तो सबसे पहले आपको मंडप देखने को मिलता है। ठीक है, पहले नंबर पर मंडप देखते हैं, उसके बाद आपका जो आता है अंतराल आता है। और मंडप जो होता है यह मंदिर का प्रवेश कक्ष या सभा मंडप होता है जहां भक्तगण एकत्रित होते हैं। उसके बाद अंतराल, देखिए अंतराल जो है वो आपके मंडप और गर्भगृह के बीच का गलियारा है। एंड में आपका गर्भगृह आता है। गर्भगृह का मतलब यह है कि यह एक गुफा जैसा पवित्र कक्ष होता है जिसमें मंदिर के जो मुख्य देवता हैं उनकी प्रतिमा स्थापित की जाती है। तो ये तीसरे नंबर पर हम देखते हैं। तो यहां पर आपका सही आंसर होगा चौथे का बी, यानी दो तीन एक।
पांचवा प्रश्न है आपका, हड़प्पा काल के दौरान विभिन्न स्थानों से शिल्प उत्पादन हेतु अधिप्राप्त कच्चे माल के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। कच्चा माल और स्थान, आपको बताना है यहां पर कौन सा सही सुमेलित है। तांबा गुजरात, लाजवर्त मणि अफगानिस्तान, सेलखड़ी ईरान, कार्नीलियन गुजरात। हड़प्पावासी शिल्प उत्पादन हेतु कच्चा माल प्राप्त करने के लिए विभिन्न तरीके अपनाते थे, जैसे उन्होंने नागेश्वर और बालाकोट में जहां शंख आसानी से उपलब्ध होता है वहां बस्तियां स्थापित की थी। और ऐसे ही कुछ अन्य पुरास्थल भी पाए गए हैं, जैसे अफगानिस्तान में सीरतुघई है जो अत्यंत कीमती माने जाने वाले नीले रंग के पत्थर लाजवर्त मणि के लिए फेमस था। इन लाजवर्त मणि जो है ये अफगानिस्तान से लाते थे। अब देखिए यहां पर बात करें लोथल की, तो लोथल जो है ये आपके कार्नीलियन पत्थर के लिए फेमस था और ये गुजरात में, यानी गुजरात में जो भड़ौच है ये वही है। तो यहाँ पर आपका कार्नीलियन पत्थर वाला ये सही है। सेलखड़ी की बात करें तो सेलखड़ी जो है ये लिखा हुआ है ईरान, जो कि गलत है। सेलखड़ी ये दक्षिण राजस्थान और उत्तरी गुजरात से प्राप्त करते थे, यानी ये आपका जो है जो दक्षिणी राजस्थान है वहां से और या फिर उत्तरी जो गुजरात वाला रीजन है वहां से इसे प्राप्त करते थे। तो आपका तीसरा वाला जो है गलत हो जाएगा। तांबा की बात करें तो तांबा जो धातु है ये राजस्थान से प्राप्त करते थे, तो यहां पर आपका पहला वाला गलत हो जाएगा। ये गुजरात से नहीं मिलती थी बल्कि तांबा राजस्थान में जो खेतड़ी की खान है वहां से प्राप्त करते थे। तो आपका यहां पर दो और चार सही है, तो आपका सही आंसर है पांचवें का सी, केवल दो और चार। छठवां प्रश्न है आपका, दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। नयनार मार्गदर्शक शिव भक्त थे, नल नलियारिया। छठवां प्रश्न है आपका, दक्षिण भारत में भक्ति आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। नयनार मार्गदर्शक शिव भक्त थे। नलियरा दिव्य प्रबंधम अलवारों की रचनाओं के प्रमुख काव्य संकलनों में से एक था। प्रारंभिक भक्ति आंदोलन में यह आंदोलन जो है लगभग छठी शताब्दी में इनका उदय हुआ है, छठवीं शताब्दी में आंदोलन उदय हुए हैं। वहीं जो अलवार हैं आपके, ये विष्णु भक्त हैं, यानी अलवार जो है विष्णु संत हैं या विष्णु के भक्त हैं। वहीं नयनार जो हैं वो शिव भक्त हैं और ये जो आंदोलन है ये इन्हीं के नेतृत्व में स्टार्ट हुआ है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन सही है। सेकंड वाला जो कथन है ये भी सही है। अलवार संतों के एक मुख्य काव्य संकलन जिसका नाम है नलियरा दिव्य प्रबंधम, इसका वर्णन तमिल वेद के रूप में किया जाता था और इस तरह इस ग्रंथ का महत्व संस्कृत के चारों वेदों जितना बताया गया है जो ब्राह्मणों द्वारा पोषित थे। तो यहां पर आपका सेकंड वाला भी सही है। यहां पर आपका एक और दो दोनों ही सही है, तो आपका सही आंसर है छठवें का सी, एक और दो दोनों।
सातवां प्रश्न है आपका, चोलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है, विजयालय चोल साम्राज्य का संस्थापक था। चोल शासक अपनी नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध थे। देखिए, चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयालय था, जो पूर्व में पल्लवों का सामंत था, और विजयालय ने 850 ईस्वी में तंजौर पर आधिपत्य स्थापित कर लिया। नौवीं शताब्दी के अंत तक चोलों ने कांची के पल्लवों को पराजित कर दिया था और पांड्यों को कमजोर कर दिया था। इस प्रकार दक्षिणी तमिल भूमि पर उनका अधिकार स्थापित हो गया, किंतु राष्ट्रकूटों ने अपना बचाव करने के लिए चोलों को कड़ी मेहनत करनी पड़ी। राष्ट्रकूटों से इनको बचाव करने के लिए इन्हें अपने आप को काफी डिफेंड करना पड़ा है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन सही है। सेकंड वाला कथन यहाँ पर यह भी सही है, चोलों के पास एक मजबूत और विशाल नौसेना भी थी, जिसका मालाबार और कोरोमंडल तट तक और कुछ समय के लिए संपूर्ण बंगाल की खाड़ी पर प्रभुत्व था। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है सातवें का सी वाला, एक और दो दोनों। आठवां प्रश्न है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता की कृषि पद्धतियों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। सिंधु घाटी के लोग गेहूं, जौ, राई, मटर, चावल और सरसों की कृषि करते थे। कांसे के उपकरणों का उपयोग खेतों की जुताई और फसलों की कटाई के लिए हसिया के रूप में किया जाता था। इस चरण में कपास का भी उत्पादन होता था। हरियाणा के दौलतपुर और मिताथलपुर मिताथल में तथा उत्तर प्रदेश के हुलास में रागी बड़े पैमाने पर उगाया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बाढ़ का पानी उतर जाने पर नवंबर के महीने में बाढ़ वाले मैदानों में बीज बो देते थे और अगली बाढ़ के आने से पहले अप्रैल के महीने में गेहूं और जौ की अपनी फसल काट लेते थे। ये जो है गेहूं, जौ, मटर, तिल, राई और चावल का उत्पादन करते थे। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन सही है। यहां पर आपका सेकंड वाला जो कथन है ये सही नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ है कांसे के उपकरणों का उपयोग खेती की जुताई और फसलों की कटाई के लिए हसिया के रूप में किया जाता था, ये गलत है। देखिए यहाँ पर कोई फावड़ा या हल्का फाल नहीं मिला है, लेकिन कालीबंगा के पूर्व हड़प्पा चरण से जो हल्की लीक के निशान प्राप्त हुए हैं उससे ये अनुमान लगाया जाता है कि हड़प्पा काल में राजस्थान में हल जोते जाते थे। हड़प्पावासी लोग संभवतः लकड़ी की हलों का प्रयोग करते थे, ना कि कांसे की हलों का, और इसी वजह से लकड़ी के हल मिले नहीं हैं। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन जो है गलत हो जाएगा, यानी कांसे के हल नहीं प्रयोग करते थे बल्कि ये लकड़ी के हलों का प्रयोग करते थे। तीसरा वाला जो कथन है आपका सही है, कपास का सर्वप्रथम उत्पादन करने का जो श्रेय जाता है वो सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को दिया जाता है। तो यहां पर आपका तीसरा वाला कथन सही है, क्योंकि कपास का उत्पादन सर्वप्रथम इसी क्षेत्र में हुआ था, इसलिए यूनान के लोग इसे सिंडन कहने लगे और सिंडन शब्द की उत्पत्ति है ये सिंध से हुई है।
चौथा वाला जो कथन है ये आपका सही नहीं है। रागी जो है उत्तर भारत के किसी भी हड़प्पाई स्थल से अब तक प्राप्त नहीं हुआ है, यानी जो रागी की बात हो रही है कि रागी बड़े पैमाने पर उगाया जाता था, तो रागी जो है उत्तर भारत के किसी भी हड़प्पा स्थल से अब तक प्राप्त नहीं हुआ है। तो यहां पर जो आपका सही वाला आंसर है वो है केवल एक और तीन, तो आंसर है आठवें का डी, केवल एक और तीन। नौवां प्रश्न है आपका, चैत्य एवं विहारों के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है, ये आपको बताना है। पहला है, चैत्य एवं विहार बौद्ध और जैन धर्मों के मठी संकुलों यानी परिसर के भाग थे। शैलकृत चैत्य एवं विहारों का उद्गम मौर्य काल में हुआ था। देखिए, स्तूप, विहार और चैत्य बौद्धों तथा जैनों के मठी संकुलों के यानी संकुल का मतलब होता है परिसर के भाग थे, लेकिन इनमें से अधिकांश प्रतिष्ठान बौद्ध धर्म के हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन सही है। यहां पर आपका दूसरा वाला कथन भी सही है। शैलकृत गुफाएं निर्मित करने की जो प्रथा है वो मौर्य काल के दौरान आरंभ हुई है और सातवाहन शासन के अंतर्गत दूसरी शताब्दी ईस्वी के दौरान ये अपने चरम पर पहुंच गई है। तो यहां पर आपका दूसरा वाला कथन भी सही है। यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है नौवें का सी, एक और दो दोनों। दसवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन से कारक मगध के सोलह महाजनपदों में सबसे शक्तिशाली महाजनपद के रूप में उभरने हेतु उत्तरदायी थे? आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। लौह खदानों की उपस्थिति उपकरणों एवं हथियारों के लिए संसाधन उपलब्ध कराती थी। हाथी मगध की सेना का एक महत्वपूर्ण अंग थे। बिंबिसार, अजातशत्रु और महापद्मनंद जैसे महत्वाकांक्षी शासक एवं मंत्री। महाजनपद सोलह राज्य अथवा कुलीन गणराज्य थे जो छठी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य प्राचीन उत्तरी भारत में विद्यमान थे। मगध जो रीजन है ये आपका वर्तमान में अभी बिहार में पड़ता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। लौह खदानें यानी वर्तमान झारखंड की जो खदानें हैं वो कभी इसी के रीजन में आती थी। तो लौह खदानों की उपस्थिति उपकरणों और हथियारों के लिए संसाधन उपलब्ध कराती थी। तो इसका रीजन एक ये भी है कि इनके पास भरपूर मात्रा में उपकरण और हथियार थे। यहाँ पर विस्तृत क्षेत्र में जंगल पाए जाते थे जिन पर मगध साम्राज्य का अधिकार था। तो इन जंगलों में हाथी थे, तो हाथी मगध सेना की मगध की सेना का एक महत्वपूर्ण अंग थे। आरंभिक बौद्ध और जैन लेखक जिन्होंने मगध के बारे में लिखा है तो उन्होंने इस साम्राज्य की शक्ति का कारण विभिन्न शासकों की नीतियों को बताया है, जिनमें निर्मम महत्वाकांक्षी शासक बिंबिसार, अजातशत्रु और महापद्मनंद सबसे प्रसिद्ध हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला रीजन भी सही है, यानी बिंबिसार, अजातशत्रु और महापद्मनंद जैसे महत्वाकांक्षी शासक और मंत्री थे, यानी मंत्री भी इनकी जो है जो भी नीतियां हैं उनको क्रियान्वित करने में सहायता करते थे। तो यहाँ पर आपके तीनों ही कथन सही हैं। तो आपका सही आंसर है दस का ए, एक, दो और तीन।
ग्यारहवां प्रश्न है आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है, आपको बताना है। बाराबार पहाड़ियों की गुफाओं को आजीवक संप्रदाय हेतु चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया था। बाराबार की पहाड़ियों पर स्थित इस गुफा का प्रवेश द्वार अर्धवृत्ताकार चैत्य चाप यानी मेहराब की तरह सजा हुआ है। देखिए, आजीवक भारतीय दर्शन के नास्तिक या फिर इन्हें अनीश्वरवादी भौतिकवादी संप्रदायों में से एक माना जाता है। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में मक्खली मोसाल ने इसकी स्थापना की थी। आजीवक से संबंधित कई शैलकृत गुफाएं मौर्य सम्राट अशोक के समय की हैं, ना कि चंद्रगुप्त के समय की। यानी जो भी आप गुफाएं देख रहे हैं आजीवक संप्रदाय की, वो सम्राट अशोक के टाइम की हैं, ना कि चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम की। तो आपका पहला वाला कथन जो है ये सही नहीं है। सम्राट अशोक ने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण प्रदान किया था। सेकंड वाला जो कथन है आपका ये सही है। बिहार में बाराबार की पहाड़ियों में शैलकृत गुफाएं हैं जिसे लोमर सिसी की गुफा कहते हैं और इस गुफा का प्रवेश द्वार अर्धवृत्ताकार चैत्य चाप की तरह सजा हुआ है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। यहां पर आपका केवल सेकंड वाला कथन सही है, तो आंसर है ग्यारह का बी, केवल सेकंड। बारहवां प्रश्न है आपका, ताम्रपाषाण काल के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? इस काल में तांबे और पत्थर की वस्तुओं का प्रचलन था। इस काल के दौरान सेलखड़ी, कांचमणि, स्फटिक और कार्नेलियन जैसे अर्धकीमती पत्थरों के मनकों का निर्माण किया गया था। ताम्रपाषाण काल के लोग वस्त्र बनाने की कला से अच्छी तरह परिचित थे। इस काल में सबसे अधिक चित्रित धूमर नहीं है बल्कि धूसर है, चित्रित धूसर मृदभांड का उपयोग किया जाता था। देखिए, धातुओं का उपयोग नवपाषाण काल के अंत में देखा गया है। सर्वप्रथम प्रयोग की जाने वाली जो धातु है ये तांबा थी और अनेक संस्कृतियां पत्थर एवं तांबे से निर्मित उपकरणों के उपयोग पर आधारित थी। तो आपका पहला वाला कथन सही है। आपका सेकंड वाला कथन भी सही है। ये जो लोग हैं ये उत्कृष्ट ताम्रकार हैं और पाषाण के अच्छे ये कारीगर थे। वर्तमान में हमारे पास ताम्रपाषाण युग के तांबे के उपकरण, हथियार और चूड़ियां उपलब्ध हैं। इन्होंने सेलखड़ी, कार्नीलियन और कांचमणि स्फटिक के मनकों का इन्होंने निर्माण किया था। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन भी सही है। यहाँ पर आपका सी वाला कथन भी सही है। मालवा में जो तकलियां मिली हैं, यानी मालवा में जो तकलियां प्राप्त हुई हैं, उनके साक्ष्यों के आधार पर हम ये कह सकते हैं कि ये लोग कताई और बुनाई की कला भी जानते थे। तो यहाँ पर आपका सी वाला जो कथन है ये भी यहाँ पर सही है। यहाँ पर आपका डी वाला जो कथन है ये सही नहीं है। देखिए, ताम्रपाषाण काल के लोग विभिन्न प्रकार के मृदभांडों का प्रयोग करते थे। इनमें से काले और लाल मृदभांड सर्वाधिक प्रचलित थे, न कि चित्रित धूसर मृदभांड, यानी पेंटेड ग्रे जो है, यानी कि ये ग्रे कलर की बात हो रही है। जबकि यहाँ के जो मृदभांड मिले हैं कैसे कलर के हैं? काले रंग के हैं और लाल रंग के हैं। सलेटी रंग के मृदभांड यहाँ पर नहीं मिले हैं, यानी जो आपका सलेटी रंग है तो सलेटी रंग के मृदभांड यहाँ पर नहीं मिले हैं। तो आपका डी वाला कथन यहाँ पर गलत हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो मृदभांडों की डिजाइन है वो काले और लाल रंग की है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है बारह का डी वाला।
तेरहवां प्रश्न है आपका, भारत में मध्यकालीन सुल्तानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। बलबन द्वारा अपनी सेना में घोड़ों को दागने की प्रथा आरंभ की गई थी। अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी सेना में चेहरा या चेहरे की पहचान की प्रणाली आरंभ की थी। फिरोज तुगलक ने दासों का एक पृथक विभाग स्थापित किया। आपका पहला वाला कथन सही नहीं है, जबकि दूसरा वाला कथन सही है। अलाउद्दीन खिलजी ने दास और चेहरा प्रणाली की शुरुआत की थी। तो अलाउद्दीन ने चेहरा प्रणाली की शुरुआत की, जिसमें प्रत्येक सैनिक को एक पहचान पत्र दिया जाता था, और जो दूसरी दाग प्रणाली थी जिसमें विशेष रूप से युद्ध में जो प्रयोग किए जाने वाले घोड़े हैं इनको दागा जाता था, यानी चिन्हित किया जाता था। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है, पहला वाला गलत है, क्योंकि घोड़ों को दागने की जो प्रथा है ये अलाउद्दीन खिलजी ने स्टार्ट की थी। तीसरा वाला कथन सही है, फिरोज तुगलक ने इक्ता प्रथा को वंशानुगत बना दिया था और दासों के लिए एक पृथक विभाग दीवान ए बंदगान इसकी शुरुआत की, यानी इन्होंने जो दासों के लिए एक विभाग है दीवान ए बंदगान करके उसकी स्थापना की है। तो यहां पर आपका थर्ड वाला कथन भी सही है। यहां पर आपका सही आंसर है तेरह का डी, केवल दो और तीन। चौदहवां प्रश्न है आपका, प्राचीन भारत के संदर्भ में कुमार मात्य और आयुक्त थे। मौर्य दरबार में प्रशासनिक अधिकारी, गुप्त साम्राज्य में प्रांतीय इकाइयां, गुप्त साम्राज्य में नियुक्त प्रांतीय प्रशासक, चोल काल में राजस्व प्रशासन के प्रभारी अधिकारी। देखिए जो कुमार मात्य और आयुक्त हैं ये गुप्त प्रशासन में महत्वपूर्ण अधिकारी और राजा के द्वारा ये नियुक्त किए जाते थे। कुमार मात्य और आयुक्त नामक अधिकारियों के एक वर्ग के माध्यम से राजा जो है प्रांतीय प्रशासन के साथ निकट संपर्क बनाए रखता था। तो यहां पर आपका सही आंसर है यहां पर चौदह का सी वाला। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, मुगल बादशाह अकबर द्वारा प्रारंभ किए गए सामाजिक और शैक्षिक सुधारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, ये आपको बताना है। पहला है, अकबर ने सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया था। उसने विधवा पुनर्विवाह को वैधता प्रदान की। उसने विवाह के लिए आयु को बढ़ाकर लड़कियों के लिए चौदह वर्ष एवं लड़कों के लिए सोलह वर्ष कर दिया। उसने गणित और नैतिक विज्ञान जैसे धर्मनिरपेक्ष विषयों पर बल देते हुए शैक्षिक पाठ्यक्रम में संशोधन किया। देखिए आपका पहला वाला कथन यहाँ पर सही नहीं है। देखिए अकबर ने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन यदि कोई स्त्री स्वयं अपनी इच्छा से या फिर बार बार सती होने का हट करती थी तो उसे वैसा करने की छूट होती थी। यानी कि यहाँ पे कोई स्त्री अपनी मर्जी से सती होना चाह रही है तो उस पर रोक नहीं लगाई गई थी, लेकिन आम लोगों पर यानी आम जो स्त्रियां होती जो कि नहीं सती होना चाहती थी तो उनके लिए रोक लगा दी गई थी। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन जो है गलत हो जाएगा।
सेकंड वाला यहाँ पर सही है, विधवा पुनर्विवाह को वैधता प्रदान की गई। इसके अलावा उसने विवाह के लिए आयु को बढ़ाकर लड़कियों के लिए चौदह साल और लड़कों के लिए सोलह वर्ष कर दिया। सी वाला भी सही है। यहाँ पर आपका डी वाला भी सही है। उसने नैतिक शिक्षा और गणित जैसे धर्मनिरपेक्ष विषयों पर अधिक बल देते हुए शैक्षिक पाठ्यक्रम में संशोधन किया था, तो यहाँ पर आपका डी वाला भी सही है। यहाँ पर आपका केवल ए वाला गलत आंसर है, तो आंसर है पंद्रह का ए। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।